एक और वनस्पति यहाँ पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पति जो घास फूस या थोड़ी बहुत झाड़ियों के रूप में यहाँ पर वन पाए जाते हैं। ये मुख्य रूप से उत्तरी अमेरिका, उत्तरी पश्चिमी एशिया, पश्चिमी मध्य यूरोप के क्षेत्र में देखने को मिलता है। यहाँ पर जो तापमान होता है 20 से 30 अंश सेंटीग्रेड के बीच में होता है और वर्षा जो है यह 75 से 90 सेंटीमीटर तक पाई जाती है। यहाँ पर सामान्य रूप से बड़ी-बड़ी घासें और कहीं-कहीं पर कुछ पेड़ जो होते हैं कम ऊंचाई वाले वृक्ष यहाँ पर झाड़ियों, झाड़ियाँ भी पाई जाती है। इस क्षेत्र में जो जंगली जानवरों का निवास है इसमें गिलहरी, खरगोश, भालू, शेर, विभिन्न प्रकार के पक्षी भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये जो चार प्रमुख प्रकार हुए, ये प्रकार वन जीवोम के हुए। वन जीवोम, जीवोम और वन का जो संबंध है, यानी उस क्षेत्र में पनपने वाली वनस्पति के साथ जो पशु पक्षी या जितने भी प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, ये आपस में समायोजन करने लगते हैं, तो इसे वन पारिस्थितिकी कहते हैं। दूसरी जो पारिस्थितिकी है ये कहलाती है घास भूमि पारिस्थितिकी। घास भूमि पारिस्थितिकी जो है इसमें दो प्रकार की घासें आती है। पहला है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान और दूसरा जो है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अमेरिका और भारत के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर जलवायु गर्म और उष्ण होती है। वर्षा 50 से करीब 100 सेंटीमीटर या उससे भी कम यहाँ पर वर्षा होती है और उसके कारण इस क्षेत्र में घास जो है चारागाह के रूप में आ, पाया जाता है। बड़ी-बड़ी घासें इस क्षेत्र में होती है, चारागाह अधिक पाए जाते हैं। यहाँ पर जो मिट्टियाँ होती है वो सरंध्र मिट्टी होती है, मतलब इनमें काफ़ी छिद्र होते हैं, क्योंकि घास जो पाया जाता है तो यहाँ पर जो पशुचारण होता है ये घास को उखाड़ते हैं, जिसके फलस्वरूप मिट्टियों में कई छिद्र देखने को मिलते हैं। ह्यूमस की मात्रा यहाँ पर मिट्टी में काफ़ी कम पाई जाती है, लेकिन कहीं-कहीं पर ह्यूमस नदी घाटी आदि के क्षेत्र में ह्यूमस की मात्रा बढ़ जाती है। दूसरा जो क्षेत्र है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, जिसमें इस क्षेत्र में यूरेशिया, उत्तरी अमेरिका के क्षेत्र मुख्य रूप से आते हैं। यहाँ पर जो ग्रीष्म काल है ये काफ़ी शुष्क होता है और वर्षा 50 से 90 सेंटीमीटर तक पाई जाती है। मिट्टी यहाँ पर भी सरंध्र होती है और यहाँ पर ह्यूमस, इस रंध्रता के कारण यहाँ पर ह्यूमस की मात्रा अधिक देखने को मिलती है। घास, छोटे-छोटे वृक्ष और लंबी-लंबी झाड़ियाँ, ये यहाँ की प्रमुख प्राकृतिक वनस्पति है। मुख्य रूप से ओक जैसे जो मुलायम वृक्ष हैं, ये यहाँ की प्रमुख वनस्पतियाँ होती है। इस क्षेत्र में पाए जाने वाले जो जानवर हैं, जो ऐसे वनस्पतियों के साथ समायोजन करते हैं, इसमें जेब्रा, जिराफ, भैंस, गाय, चीता, लकड़बग्घा, हाथी आदि, इसके अलावा कुछ पक्षी भी पाए जाते हैं। प्रायः जो स्तनधारी पशु होते हैं, इनका विकास इन क्षेत्रों में अधिक हुआ है। तीसरी जो पारिस्थितिकी का क्षेत्र है, जिसे हम मरुस्थलीय पारिस्थितिकी कहते हैं। बच्चों, आपने पढ़ा है कि दो प्रकार के मुख्य मरुस्थल है, एक उष्ण मरुस्थल और दूसरा शीत मरुस्थल। यदि मरुस्थल को हम देखें तो इसमें गर्म उष्ण मरुस्थल या अर्धशुष्क मरुस्थल हम कह सकते हैं। तटीय भागों में भी कुछ मरुस्थल पाए जाते हैं और अधिकांश शीत मरुस्थल जो है वो ध्रुवीय क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। इसके अंतर्गत सभी मरुस्थल, जिसमें कालाहारी का मरुस्थल, सहारा का मरुस्थल, एरिजोना, अटाकामा का मरुस्थल, भारत में थार का मरुस्थल, ये सभी मरुस्थल इसके अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं। यहाँ पर जो तापमान होता है 20 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ का तापमान होता है। वर्षा बहुत ही कम होती है, 5 से 25 सेंटीमीटर, अधिकतम 25 सेंटीमीटर होती है, लेकिन कई वर्ष ऐसे होते हैं जो कि शुष्क निकल जाते हैं, वर्षा का अभाव देखने को मिलता है। तो ऐसे मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो जीव जंतु विकसित होते हैं, इसमें सरीसृप यानी रेंगने वाले जीव, जिसमें सांप है, चूहा है, छिपकलियां हैं नाना प्रकार की, ये और बड़े जानवरों में ऊंट यहाँ पर देखने को मिलता है। जबकि जो शीत मरुस्थल होते हैं ये टुंड्रा प्रदेश कहलाते हैं। ये जो टुंड्रा मरुस्थल है ये ऊपर में कनाडा या यूरेशिया के क्षेत्र में सर्वाधिक इनका विस्तार है और इन क्षेत्रों में प्रायः जो रेनडियर प्रकार का कुत्ता पाया जाता है। कहीं-कहीं पर बर्फ़ के नीचे में मछलियों की स्थितियाँ भी देखी गई हैं। जब आखेट किया जाता है तो इस बर्फ़ को हटा करके नीचे में जो गर्म जल होता है यहाँ पर मछलियाँ देखने को मिलती हैं। जब हल्की सी ग्रीष्म ऋतु यहाँ पर आती है तो उस समय काई, लीचन या बहुत छोटे-छोटे फूलों के पौधों जैसी वनस्पतियाँ इन क्षेत्रों में उग आती है। तो ये मरुस्थलीय वनस्पति का जो क्षेत्र है यह हुआ टुंड्रा शीत मरुस्थल के रूप में इन्हें जाना गया है। तो इस प्रकार से ये जो चार प्रमुख क्षेत्र है ये मुख्य रूप से पारिस्थितिकी के प्रमुख क्षेत्रों में सम्मिलित किए जाते हैं या इन्हें हम बायोम के प्रकार कहते हैं। बायोम का जो दूसरा प्रकार है इन्हें हम जलीय बायोम, एक्वेटिक बायोम के नाम से हम इन्हें जानते हैं। एक्वेटिक बायोम में महासागर इसका विस्तृत क्षेत्र है। विभिन्न प्रकार के महासागरीय जो जीव जंतु हैं जिसमें मछलियाँ और बहुत से कैल्शियम युक्त जो जीव हैं वो महासागरों में पाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार की महासागरीय वनस्पतियाँ जिसमें प्लैंकटन, नेक्टन जो आती है, ये वनस्पतियों का विकास महासागरों में होता है और ये जब जीव मर जाते हैं तो ये सामान्य रूप से महासागर की तली में आकर के बैठ जाते हैं और वहाँ पर इनका अपघटन होता है। दूसरा जो ज्वार नदमुख या प्रवाल, ये भी प्रवाल स्वयं कई प्रकार के जीवों का रूप होता है और उनका विकास होता है और ये मरने के बाद ये किसी तटीय क्षेत्र में प्रायः जम जाते हैं। दूसरा जो क्षेत्र है स्वच्छ जल का क्षेत्र। स्वच्छ जल के क्षेत्र में झील, तालाब, नदियाँ, दलदल और कच्छ के क्षेत्र आते हैं। यहाँ पर पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की मछलियाँ और जो पानी में पाए जाने वाले कई प्रकार के जो जीव हैं, ये जीव जिसमें मेंढक है, मगरमच्छ है, सांप है आदि आदि कई प्रकार के जो जीव होते हैं वो यहाँ की वनस्पतियों को या आसपास की वनस्पतियों को खा करके प्रायः जिंदा होते हैं। तो इस प्रकार से ये जो बायोम्स है इसमें स्थलीय और जलीय बायोम का उल्लेख यहाँ पर हमने किया है।
घास भूमि पारिस्थितिकी जो है, इसमें दो प्रकार की घासें आती है। पहला है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान और दूसरा जो है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अमेरिका और भारत के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर जलवायु गर्म और उष्ण होती है। वर्षा 50 से करीब 100 सेंटीमीटर या उससे भी कम यहाँ पर वर्षा होती है और उसके कारण इस क्षेत्र में घास जो है चारागाह के रूप में पाया जाता है। बड़ी बड़ी घासें इस क्षेत्र में होती है, चारागाह अधिक पाए जाते हैं। यहाँ पर जो मिट्टियाँ होती है वो सरंध्र मिट्टी होती है, मतलब इनमें काफ़ी छिद्र होते हैं, क्योंकि घास जो पाया जाता है तो यहाँ पर जो पशुचारण होता है ये घास को उखाड़ते हैं, जिसके फलस्वरूप मिट्टियों में कई छिद्र देखने को मिलते हैं। ह्यूमस की मात्रा यहाँ पर मिट्टी में काफ़ी कम पाई जाती है, लेकिन कहीं-कहीं पर ह्यूमस नदी घाटी आदि के क्षेत्र में ह्यूमस की मात्रा बढ़ जाती है। दूसरा जो क्षेत्र है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, जिसमें इस क्षेत्र में यूरेशिया, उत्तरी अमेरिका के क्षेत्र मुख्य रूप से आते हैं। यहाँ पर जो ग्रीष्मकाल है ये काफ़ी शुष्क होता है और वर्षा 50 से 90 सेंटीमीटर तक पाई जाती है। मिट्टी यहाँ पर भी सरंध्र होती है और यहाँ पर ह्यूमस, इस रंध्रता के कारण यहाँ पर ह्यूमस की मात्रा अधिक देखने को मिलती है। घास, छोटे-छोटे वृक्ष और लंबी-लंबी झाड़ियाँ, ये यहाँ की प्रमुख प्राकृतिक वनस्पति है। मुख्य रूप से ओक जैसे जो मुलायम वृक्ष हैं, ये यहाँ की प्रमुख वनस्पतियाँ होती है। इस क्षेत्र में पाए जाने वाले जो जानवर हैं जो ऐसे वनस्पतियों के साथ समायोजन करते हैं, इसमें जेब्रा, जिराफ, भैंस, गाय, चीता, लकड़बग्घा, हाथी आदि, इसके अलावा कुछ पक्षी भी पाए जाते हैं। प्रायः जो स्तनधारी पशु होते हैं, इनका विकास इन क्षेत्रों में अधिक हुआ है।
तीसरी जो पारिस्थितिकी का क्षेत्र है जिसे हम मरुस्थलीय पारिस्थितिकी कहते हैं। बच्चों, आपने पढ़ा है कि दो प्रकार के मुख्य मरुस्थल है, एक उष्ण मरुस्थल और दूसरा शीत मरुस्थल। यदि मरुस्थल को हम देखें तो इसमें गर्म उष्ण मरुस्थल या अर्धशुष्क मरुस्थल हम कह सकते हैं। तटीय भागों में भी कुछ मरुस्थल पाए जाते हैं और अधिकांश शीत मरुस्थल जो है वो ध्रुवीय क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। इसके अंतर्गत सभी मरुस्थल जिसमें कालाहारी का मरुस्थल, सहारा का मरुस्थल, एरिजोना, अटाकामा का मरुस्थल, भारत में थार का मरुस्थल, ये सभी मरुस्थल इसके अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं। यहाँ पर जो तापमान होता है 20 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ का तापमान होता है। वर्षा बहुत ही कम होती है, 5 से 25 सेंटीमीटर, अधिकतम 25 सेंटीमीटर होती है, लेकिन कई वर्ष ऐसे होते हैं जो कि शुष्क निकल जाते हैं, वर्षा का अभाव देखने को मिलता है। तो ऐसे मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो जीव जंतु विकसित होते हैं, इसमें सरीसृप यानी रेंगने वाले जीव, जिसमें सांप है, चूहा है, छिपकलियां हैं नाना प्रकार की, ये और बड़े जानवरों में ऊंट यहाँ पर देखने को मिलता है। जबकि जो शीत मरुस्थल होते हैं ये टुंड्रा प्रदेश कहलाते हैं। ये जो टुंड्रा मरुस्थल है ये ऊपर में कनाडा या यूरेशिया के क्षेत्र में सर्वाधिक इनका विस्तार है और इन क्षेत्रों में प्रायः जो रेनडियर प्रकार का कुत्ता पाया जाता है। कहीं-कहीं पर बर्फ़ के नीचे में मछलियों की स्थितियां भी देखी गई हैं। जब आखेट किया जाता है तो इस बर्फ़ को हटा करके नीचे में जो गर्म जल होता है यहाँ पर मछलियाँ देखने को मिलती हैं। जब हल्की सी ग्रीष्म ऋतु यहाँ पर आती है तो उस समय काई, लीचन या बहुत छोटे-छोटे फूलों के पौधों जैसी वनस्पतियाँ इन क्षेत्रों में उग आती है। तो ये मरुस्थलीय वनस्पति का जो क्षेत्र है यह हुआ टुंड्रा शीत मरुस्थल के रूप में इन्हें जाना गया है। तो इस प्रकार से ये जो चार प्रमुख क्षेत्र है ये मुख्य रूप से पारिस्थितिकी के प्रमुख क्षेत्रों में सम्मिलित किए जाते हैं या इन्हें हम बायोम के प्रकार कहते हैं। बायोम का जो दूसरा प्रकार है इन्हें हम जलीय बायोम, एक्वेटिक बायोम के नाम से हम इन्हें जानते हैं। एक्वेटिक बायोम में महासागर इसका विस्तृत क्षेत्र है। विभिन्न प्रकार के महासागरीय जो जीव जंतु हैं, जिसमें मछलियाँ और बहुत से कैल्शियम युक्त जो जीव हैं वो महासागरों में पाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार की महासागरीय वनस्पतियाँ, जिसमें प्लैंकटन, नेक्टन जो आती है, ये वनस्पतियों का विकास महासागरों में होता है। और ये जब जीव मर जाते हैं तो ये सामान्य रूप से महासागर की तली में आकर के बैठ जाते हैं और वहाँ पर इनका अपघटन होता है। दूसरा जो ज्वार नदमुख या प्रवाल, ये भी प्रवाल स्वयं कई प्रकार के जीवों का रूप होता है और उनका विकास होता है और ये मरने के बाद ये किसी तटीय क्षेत्र में प्रायः जम जाते हैं। दूसरा जो क्षेत्र है स्वच्छ जल का क्षेत्र। स्वच्छ जल के क्षेत्र में झील, तालाब, नदियाँ, दलदल और कच्छ के क्षेत्र आते हैं। यहाँ पर पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की मछलियाँ और जो पानी में पाए जाने वाले कई प्रकार के जो जीव हैं, ये जीव जिसमें मेंढक है, मगरमच्छ है, सांप है आदि आदि कई प्रकार के जो जीव होते हैं वो यहाँ की वनस्पतियों को या आसपास की वनस्पतियों को खा करके प्रायः जिंदा होते हैं। तो इस प्रकार से ये जो बायोम्स है, इसमें स्थलीय और जलीय बायोम का उल्लेख यहाँ पर हमने किया है। इसके आगे हम देखेंगे जैव भू रसायन चक्र। जैव भू रसायन चक्र का तात्पर्य है कि पर्यावरण से जीवों तक आना और जीवों का पुनः पर्यावरण में विलयन हो जाना, इसे हम जैव भू रसायन चक्र कहते हैं। इस चक्र में लगभग 40 तत्व होते हैं। ये 40 तत्व जो होते हैं, गैसीय तत्व जिसमें कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन ये प्रमुख तत्व हैं और ये गैसीय अवस्था से प्रारंभ होकर के पुनः गैस में विलीन होते हैं। जबकि कुछ तत्व जो अवसादी तत्व होते हैं ये मिट्टी में उत्पन्न होते हैं और इनका अपघटन पुनः मिट्टी में हो जाता है।
ये क्रिया कैसे करते हैं? जैसे मिट्टी में कई हवा के तत्व भी होते हैं और कई खनिजों के तत्व भी होते हैं, जैसे पोटेशियम, मैग्नीशियम आदि। ये तत्व जब मिट्टी में समाहित होते हैं और जब मिट्टी में छोटे-छोटे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के माध्यम से पौधों का या घासों का विकास होता है तो ये प्रकाश संश्लेषण से भोजन प्राप्त करके वनस्पति का विकास करते हैं। इसे वनस्पति जात कहते हैं। इस वनस्पति जात को कुछ उपभोक्ता इसे खाते हैं और ये उपभोक्ता जो होते हैं, ये प्राथमिक उपभोक्ता जो वनस्पति को प्रत्यक्ष रूप से खाते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता जो प्राथमिक उपभोक्ता को अपना आहार बनाते हैं और तृतीयक उपभोक्ता जो प्राथमिक या द्वितीयक उपभोक्ता को अपना आहार बनाते हैं। और अंत में जब ये मृत हो जाते हैं तो ये अपघटक कहलाते हैं। इनका अपघटन होता है, डिकम्पोजिशन होता है और ये पुनः आकर के मिट्टी में मिल जाते हैं। मिट्टी में मिलने के बाद पुनः मिट्टी में ये तत्व, सभी तत्व समाते हैं और प्रकाश संश्लेषण से ये पुनः पौधों के रूप में विकसित होते हैं। तो इस प्रकार से देखिए, रासायनिक तत्व पृथ्वी पर विद्यमान है, भूमि इसको अवशोषित कर रही है, लेकिन जब तक जीव नहीं होते तब तक इनका जो उपभोग है या पारिस्थितिकी का जो संतुलन है यह नहीं हो सकता। इसलिए जैव समुदाय बहुत महत्वपूर्ण होता है और जैव समुदाय होने के कारण ये भूमि पर ये रासायनिक तत्व जो है ये जब क्रिया करते हैं और जैव समुदाय इसका उपभोग करता है तो एक चक्र पूरा होता है और पारिस्थितिकी में संतुलन बना रहता है। तो इसे हम जैव भू रासायनिक तत्व कहते हैं। आइए इन्हीं तत्वों में कुछ महत्वपूर्ण चक्रों का हम अध्ययन करेंगे। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कार्बन चक्र।